जय हिंद दोस्तों, आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं gk जीएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। दोस्तों आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 181 से स्टार्ट करने वाले हैं। देखिए क्वेश्चन है आप लोगों के सामने कि चाय में लाल रस्ट, चाय का जो पत्ती होता है उसमें लाल रस्ट रोग किसके कारण होता है? चाय में लाल रस्ट रोग किसके कारण होता है? विषाणु के कारण, जीवाणु, हरे शैवाल या फिर कवक। आप लोग कमेंट बॉक्स में इनके राइट आंसर को कमेंट कीजिएगा। देखिए आज जितने भी क्वेश्चंस लिए हुए हैं हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है हर एक एग्जाम के लिए, ठीक है। ये आपका पिक्चर है जो कि लाल रस्ट रोग है, ये किनके कारण होता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए हरे शैवाल। हरे शैवाल के कारण चाय के पत्तियों में लाल रस्ट होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नींबू का क्रैकर रोग किसके कारण होता है? नींबू में क्या होता है कि क्रैकर रोग होता है, इनके पत्ती में भी होता है और नींबू में भी गांठ जैसा रोग हो जाता है, गांठ जैसा दिखाई देता है। ये किनके कारण होता है? जीवाणु, विषाणु, शैवाल या फिर कवक। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए जीवाणु। जीवाणु इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिली बग, देखिए ये जो जीवाणु है ये आपका नाम है मिली बग, ठीक है, किस फसल से संबंधित है? ठीक है, ये कीड़ा जो है कौन से फसल से संबंधित है? मिली बग किस फसल से संबंधित है? मूंगफल, सरसों, गन्ना या फिर ज्वार। इसमें इस प्रकार का कीड़ा लगता है जिनको कहा जाता है मिली बग। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सरसों में। मिली बग जो होता है ना मैक्सिमम सरसों में होता है, ठीक है, मिली बग मैक्सिमम सरसों में होता है। एक्चुअल में ज्वार में भी देखा जाता है लेकिन अधिकतर सरसों में होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, गेहूं से संबंधित रस्ट रोग, ठीक है, पीला पीला जैसा रोग दिख रहा होगा आप लोगों को, ठीक है, तो यहाँ पर जो है गेहूं से संबंधित रस्ट रोग पर कार्य करने वाले वैज्ञानिक कौन है? ठीक है, किन्होंने इस तरह के बीमारियों को सॉल्व किया, कार्य करने का जो वैज्ञानिक है क्या नाम है उनका? के सी मेहता, डी डी पंत, बीरबल साहनी या फिर इनमें से कोई नहीं। आप लोग कमेंट कीजिएगा इसका राइट आंसर को, के डी मेहता, डी डी पंत, बीरबल साहनी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए गेहूं में जो रस्ट रोग होता है उनको ठीक करने का जो वैज्ञानिक है ये थे आपका के डी मेहता, ठीक है, इन्होंने इन पर रिसर्च किए और इनका मेडिसिन बनाए थे। के डी मेहता याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि अग्नि निर्जा रोग किससे संबंधित है? अग्नि निर्जा रोग किससे संबंधित है? नारियल, नारंगी, सेब या फिर अंगूर। अग्नि निर्जा रोग किसमें होता है? नारियल, नारंगी, सेब या फिर अंगूर। तो देखिए जो फॉल्स फ्रूट होता है, मैक्सिमम इस प्रकार की बीमारी उसी में होता है। तो सेब इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, सेब जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सिट्रस के, आ, क्रेकर है, सिट्रस क्रेकर वो किसमें होता है? तो नींबू का एक रोग है, नींबू का प्रसिद्ध कीट है, नींबू का एक प्रसिद्ध प्रजाति है, या फिर इनमें से कोई नहीं। नींबू का रोग है, ये प्रसिद्ध कीट है, प्रजाति है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सिट्रस केकर अगर देखा जाए तो एक प्रकार का रोग है जो कि नींबुओं में होता है, ठीक है, सिट्रस क्रेंकर नींबुओं में होने वाले रोग है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट वन, आलू में ब्लैक हार्ट का कारक कौन है? आलू में जो ब्लैक हार्ट होता है उनका कारक कौन है? ऑक्सीजन की कमी, पोटेशियम की कमी, बोरोन की कमी, या फिर तांबे की कमी। ऑक्सीजन का कमी, पोटेशियम का कमी, बोरोन की कमी, या फिर तांबे का कमी। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए ऑक्सीजन की कमी। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, ठीक है। ऑक्सीजन की कमी के कारण ही आलू में ब्लैक हार्ट नाम का डिजीज होता है, ठीक है ना। ब्लैक हार्ट नाम का डिजीज जो है आपका ऑक्सीजन की कमी के कारण होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट वन, कि पादपों में बना खाद्य पदार्थ पौधे के विभिन्न अंगों में किसके द्वारा पहुंचता है? ठीक है, किसके द्वारा पहुंचता है? तो फ्लोएम टिश्यू के द्वारा, कार्टेक्स के द्वारा, जाइलम के द्वारा, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए अगर हम बात कर लेते हैं टिश्यू का, टिश्यू में जो प्लांट टिश्यू होता है उनका एक पार्ट है कॉम्प्लेक्स टिश्यू, ठीक है। एक होता है सिंपल टिश्यू, एक होता है कॉम्प्लेक्स टिश्यू। कॉम्प्लेक्स टिश्यू का भी दो टाइप होता है, ठीक है। कॉम्प्लेक्स टिश्यू का भी दो टाइप होता है, पहला होता है जाइलम और नेक्स्ट होता है फ्लोएम, ठीक है। तो जो जाइलम होता है वो जल और खनिज को जड़ से पत्तियों तक पहुंचाता है, और जो फ्लोएम टिश्यू होता है उनका काम है जितने भी स्टार्च के फॉर्म में भोजन बनता है by the process of photosynthesis, उस भोजन को पूरे बॉडी पार्ट में फैलाने का काम करता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? फ्लोएम। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा फ्लोएम। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट वन, कि पादपों में जल तथा खनिज लवणों का संचालन किसके द्वारा होता है? ठीक है, इसको द्वारा कीजिएगा, किसके द्वारा होता है? तो अभी जस्ट इस क्वेश्चन को डिस्कस किए थे, जाइलम टिश्यू जो कि जड़ से जल और खनिज आ, को पत्तियों तक पहुंचाने का काम करता है, फ्लोएम टिश्यू, ठीक है, ये आपका फ्लोएम टिश्यू है। नेक्स्ट वन।
अगला क्वेश्चन देखिए कि डेसिबल, जिसको डीबी इनका शॉर्ट फॉर्म है, डेसिबल किसे नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? डेसिबल किसे नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? वायु के कण, पेशाब में शक्कर, वातावरण में ध्वनि, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए डेसिबल ध्वनि को मापने के लिए किया जाता है। तो वातावरण में जो भी साउंड है उनको मेजरमेंट करने के लिए डेसिबल का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट वन, वंशागति के अध्ययन से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा क्या है? वंशागति के अध्ययन से संबंधित जीव विज्ञान का शाखा क्या है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए अनुवांशिकी। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ठीक है, शारीरिकी तो बॉडी से रिलेटेड होता है। कोशिका विज्ञान में सेल का अध्ययन किया जाता है और कोशिका विज्ञान के जो जनक है उनको रॉबर्ट हुक कहा जाता है, जो कि 1665 में पहली बार कोशिका की खोज किया गया था, जो कि कॉर्क में, और वो था मृत कोशिका। क्लियर है? नेक्स्ट क्लास हम लोग इसके बारे में कंप्लीटली डिस्कस करेंगे, बट इसका अभी जो आंसर है वो है अनुवांशिकी, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से किसको आनुवंशिकी का पिता कहा जाता है? आनुवंशिकी के पिता किनको कहेंगे? मेंडल को, या फिर बीजमान को, डार्विन को, या फिर के सी मेहता को? ठीक है, के सी मेहता। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मेंडल। अगर बात किया जाए मेंडल, इन्होंने मटर पर एक्सपेरिमेंट करके और एफ वन, एफ टू और एफ थ्री जनरेशन के जो बीज है, जिनको हाइब्रिड बीज कहा जाता है, इनको जनरेट किया था। ठीक है, इन्होंने अपनी थ्योरी में मटर पर एक्सपेरिमेंट इसलिए किया था क्योंकि मटर जो है वो आसानी से और कम प्राइस में मार्केट में मिलता है। दूसरा, मटर का जो लाइफ पीरियड है वो तीन से चार मंथ का होता है, जिसके कारण एक साल में कम से कम तीन से चार बार मटर की खेती करके उस पर एक्सपेरिमेंट किया जा सकता था। और भी रीजन है, इनके फूल का आकार, फूल का आकार बड़ा और दो किस्म का, मतलब जो कलर में अगर देखा जाए तो एक होता है वाइट कलर और दूसरा होता है पर्पल कलर। तो कलर कॉम्बिनेशन भी अलग-अलग और आ, फूल का आकार भी बड़ा था, तो जिनके कारण इन्होंने मटर के पौधे को चूज किया था। और भी इसका रीज़न है, मटर का जो शेप और साइज उसमें भी वैरायटी मिला था, रिंकल, राउंड। मटर का कलर भी था, एक येलो कलर, एक ग्रीन कलर, और फली में भी रिंकल और राउंड मिला था। तो इसे सात या फिर नौ वैरायटीज़ के कारण इन्होंने मटर के पौधे को चुना अपने एक्सपेरिमेंट के तौर पर और हाइब्रिड बीज का निर्माण किया था। तो मेंडल इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
कि जीन शब्द का प्रतिपादन किसने किया है? जीन शब्द का प्रतिपादन डी डी पंत ने, जोहानसन ने, मेंडल ने या फिर डार्विन ने। जीन शब्द का प्रतिपादन, एक्चुअल में जीन किसको कहा जाता है? तो देखिए डीएनए और आरएनए के कॉम्बिनेशन को ही जीन कहा जाता है। अब ये डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है और आरएनए का फुल फॉर्म क्या होता है? डीएनए का फुल फॉर्म हुआ आपका डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड और आरएनए का हुआ राइबो न्यूक्लिक एसिड। ये एक प्रकार का न्यूक्लिक एसिड है। जीन क्या है? एक प्रकार का न्यूक्लिक एसिड है जो कि डीएनए और आरएनए से मिलता है। ये डीएनए आरएनए हमारी बॉडी के हर एक पार्ट में पाया जाता है। एक्चुअल में मैक्सिमम कहाँ पाया जाता है? सेल के केंद्रक में। सेल के केंद्रक में पाया जाता है क्रोमोसोम, ठीक है। क्रोमोसोम के अंदर में न्यूक्लियोसोम पाया जाता है। न्यूक्लियोसोम के अंदर में जो होता है आपका डीएनए होता है, इनको डीएनए कहेंगे। और डीएनए के अंदर में बेस पेयर होता है और उनके एक छोर को कहा जाता है आरएनए। और भी आगे देखिए आरएनए देखा जाए तो आरएनए के अंदर में पाया जाता है messenger ribonucleic acid mRNA. MRNA के अंदर में राइबोसोमल राइबोन्यूक्लिक एसिड मतलब आरआरएनए, और आरआरएनए के अंदर में मैस सॉरी टीआरएनए पाया जाता है, ठीक है ना। आरआरएनए के अंदर में क्या पाया जाता है? टीआरएनए, टीआरएनए। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग कवर करते हैं। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए जोहानसन, ठीक है। जीन शब्द का प्रतिपादन किसने किया था? जोहानसन। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन का सही आंसर होगा जोहानसन। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीन्स बने होते हैं, जीन किन से बने होते हैं? आरएनए, प्रोटीन, डीएनए और डीएनए और आरएनए दोनों। तो जस्ट अभी हम लोग कवर किए थे कि जीन जो होता है वो डीएनए और आरएनए दोनों से बना होता है, ठीक है, क्योंकि डीएनए के अंदर में ही आरएनए पाया जाता है, तो डीएनए और आरएनए। देखिए डीएनए का स्ट्रक्चर हुआ, डीएनए का जो डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर है, देखिए पहला हेलिक्स हुआ और ये आपका दूसरा हेलिक्स हुआ। तो ये जो डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर है किन्होंने दिया था? तो वॉटसन और क्रिक नाम का वैज्ञानिक, याद रखिएगा, वॉटसन और क्रिक नाम का वैज्ञानिक जिन्होंने डीएनए के डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर को दिया था। डीएनए में चार बेस पेयर होता है, इस चीज़ को याद रखिएगा। कौन कौन सा? A for adenine, T for thymine, G for guanine और सी फोर साइटोसिन। और वहीं पर अगर आरएनए के बारे में देखा जाए तो आरएनए में जस्ट सिर्फ टी को हटा करके you four uracil आ जाता है, ठीक है, टी नहीं रहता है आरएनए में। कौन कौन सा रहता है? एडिनिन, यूरेसिल, गुआन, साइटोसिन और फिर ग्वानिन, ये चार होता है आरएनए में। और डीएनए में आपका एडिनिन, थाइमिन, ग्वानिन और फिर साइटोसिन होता है, ठीक है। इनको बेस पेयर कहा जाता है, क्लियर है। बेस पेयर जो कि दोनों आ, आ, जो स्टैंडर्ड होता है उनको जोड़ के रखता है। जो स्टैंडर्ड होता है वो आपका शुगर और फास्फेट का बना होता है, क्लियर है, शुगर और फास्फेट। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट वन, कि प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए यानी डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड का संश्लेषण किसने किया था? सबसे पहले डीएनए का संश्लेषण प्रयोगशाला में किसने किया था? तो खुराना ने, मिलर ने, डार्विन ने या फिर इनमें से कोई नहीं। खुराना ने, मिलर ने, डार्विन या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि खुराना ने। क्लियर है, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? Khorana, option number A. Next one, अगला क्वेश्चन देखिए कि किसके द्वारा किसके द्वारा अनुवंशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया है? किसके द्वारा अनुवंशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया है? वॉटसन के द्वारा, मुलर के द्वारा, मेंडल के द्वारा या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वॉटसन। वॉटसन के द्वारा सबसे पहले बताया गया था अनुवांशिकी विज्ञान को, अनुवंशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया। इनके द्वारा? वॉटसन के द्वारा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट वन, कि अनुवांशिकी उत्परिवर्तन होता है। देखिए उत्परिवर्तन म्यूटेशन को कहलाता है। अचानक से किसी के बॉडी में हुए उनके कैरेक्टर में अचानक से जो परिवर्तन होता है, किसी के बॉडी का जो कैरेक्टर होता है उसमें अचानक से जो परिवर्तन होता है उनको कहेंगे उत्परिवर्तन। तो यहाँ एक क्वेश्चन है कि आनुवंशिकी उत्परिवर्तन होता है क्रोमोसोम के कारण, राइबोसोम, आरएनए या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका क्रोमोसोम। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्रोमोसोम। ठीक है, देखिए यहाँ पर जो स्ट्रक्चर है ये आपका आरएनए का और ये रहा आपका डीएनए। ठीक है, डीएनए आरएनए में क्या होता है? सिंगल स्टैंडर्ड होता है और जो डीएनए होता है उसमें डबल स्टैंडर्ड होता है। बीच में जो ये कड़ी हुआ ये आपका बेस पेयर हुआ, जो कि अभी जस्ट डिस्कस किए थे। ठीक है ना, और जो डीएनए होता है उसमें होता है साइटोसिन, ग्वानिन, एडिनिन और थाइमिन, याद रखिएगा। वहीं पर आरएनए देखा जाए तो थाइमिन को हटा करके सिर्फ यूरेसिल है, बाद बाकी वही आपका है ना साइटोसिन, ग्वानिन, एडिनिन, और सिर्फ थाइमिन के जगह पर आपका क्या है? यूरेसिल। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर किन्होंने दिया था? वॉटसन और क्रिक ने। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? क्रोमोसोम।
अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट वन, कि सेल नाम किस जीव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? किन्होंने सबसे पहले सेल नाम दिया था? ब्राउन ने, रॉबर्ट हुक ने, फ्लेमिंग या फिर इनमें से कोई नहीं। कमेंट कीजिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर को। सबसे पहले सेल नाम किन्होंने दिया था? तो देखिए बात आता है 1665 में सबसे पहले रॉबर्ट हुक ने कोशिका का नाम दिया था, सेल। इनके अनुसार बोला गया था कि सेल जो होता है एक छोटा घर होता है। सेल का मतलब क्या होता है? छोटा घर। जिस प्रकार से एक मकान छोटे-छोटे ब्रिक्स से मिलकर के बना होता है, जो कि उनका एक छोटा यूनिट है, स्ट्रक्चरल यूनिट है, उसी प्रकार से कोई भी जीव का जो बॉडी है, चाहे वो प्लांट हो चाहे वो एनिमल हो, वो छोटे-छोटे सेल से मिलकर के बना होता है। तो सेल क्या है? किसी भी जंतु का छोटी इकाई होता है। और रॉबर्ट हुक ने 1665 में सबसे पहले कॉर्क में मृत कोशिका की खोज किया था। उसके बाद 1674 में एंटोनी वॉन ल्यूवेनहुक ने सिवाल यानी कि पानी में उन्होंने जीवित कोशिका की खोज किया था। क्लियर है? देखिए यहाँ पे जो रॉबर्ट ब्राउन है, इन्होंने केंद्रक का खोज किया था। रॉबर्ट ब्राउन ने केंद्रक का खोज किया था। चलिए यहाँ पर अगर हम देख लेते हैं तो यहाँ पर अगर कंप्लीटली देखते हैं तो ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया है, जिसको सेल का ऊर्जा घर कहा जाता है। राइबोसोम, राइबोसोम को प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है, ठीक है। सेंट्रीसोम है ना, ये सेंट्रोइड्स ये आपका आ, प्लांट में पाया जाता है एक्चुअल में, ठीक है ना। लाइसोसोम जिसको आत्मघाती की थैली भी कहा जाता है। Golgi complex, Golgi complex actual में आ, दो कार्य करता है। पहले तो प्रोटीन को जनरेट करता है क्योंकि गोल्जी कॉम्प्लेक्स में ही राइबोसोम अटैच्ड होता है, और दूसरा है कि फैट का संश्लेषण करता है, ठीक है। तो इतना सारा वर्क है। न्यूक्लियस के बारे में अगर देखा जाए तो न्यूक्लियस जिसमें जीन्स होता है, आरएनए डीएनए होता है, क्रोमोसोम होता है। चलिए तो यहाँ तक नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने कि कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? अभी जस्ट डिस्कस किए थे, कोशिका में प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ पर होता है? राइबोसोम, सेंट्रोसोम, गोल्जी काय या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए अगर हम सेंट्रोसोम के बारे में देख लेते हैं तो ये रिजिड प्रदान करता है। गोल्जी काय तो पहला तो ये प्रोटीन को सिंथेसिस करता है, दूसरा फैट। एक्चुअल में गोल्जी काय के अंदर में, है ना, या फिर जो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है उसमें आपको राइबोसोम होता है, है ना। और इन क्वेश्चन का राइट आंसर राइबोसोम है, क्योंकि राइबोसोम को ही कहा जाता है प्रोटीन फैक्ट्री। ये आपका राइबोसोम का स्ट्रक्चर है। राइबोसोम दो प्रकार का होता है, एक एक है एटी एस टाइप का और दूसरा है सेवेंटी एस टाइप का। जो प्रोकैरियोटिक जीव होता है उसमें सेवेंटी एस टाइप का राइबोसोम पाया जाता है, जबकि जो यूकैरियोटिक जीव है, मल्टीपल सेलुलर जो बड़े बड़े जीव होता है, उसमें एटी एस टाइप का राइबोसोम पाया जाता है। ठीक है, ये राइबोसोम क्या करता है कि टीआरएनए की मदद से एमिनो एसिड का चेन बनाता है। और एमिनो एसिड क्या होता है? एमिनो एसिड जो है यूनिट है प्रोटीन का, क्योंकि प्रोटीन जब टूटता है तो ये एमिनो एसिड में ही टूटता है। ठीक है, प्रोटीन एमिनो एसिड में ही टूटता है, तो एमिनो एसिड के कॉम्बिनेशन ही जा, आगे जा कर के प्रोटीन बनाता है। क्लियर है? तो ये जो एम टी आर एन ए और एम आर एन ए के कॉम्बिनेशन से जो एमिनो एसिड बनता है, यही एमिनो एसिड आगे जा कर के प्रोटीन सिंथेसिस प्रोसेस से प्रोटीन का निर्माण करता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए? राइबोसोम। क्लियर है? राइबोसोम जो कि कोशिका में पाया जाता है, अधिकतर इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में मिलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने कि 80% से अधिक सेल में पाए जाने वाला पदार्थ क्या है? 80% से अधिक जल, खनिज, प्रोटीन या फिर चर्बी। क्या होना चाहिए इस क्वेश्चन का सही आंसर? कमेंट कीजिएगा। देखिए सेल में 80% से भी अधिक जो कि पानी है, पानी का फॉर्मूला H2O। क्लियर है? प्रोटीन जो कि राइबोसोम में पाया जाता है, राइबोसोम। चर्बी, चर्बी यानी कि फैट, फैट अधिकतर गोल्जिकाय और दूसरा है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में भी पाया जाता है, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। देखिए यहाँ पर सबका नाम लिखा हुआ है, इनका नाम आप लोग कमेंट कीजिएगा। ए का नाम आप लोग कमेंट कीजिए। देखिए ए है आपका माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। बी, ये बी क्या है? तो बी अगर देखा जाए तो अगर ये एनिमल, ये तो एनिमल सेल है, एनिमल सेल में अगर देखा जाए तो ये आपका कोशिका भित्ति है, ठीक है, जो कि फैट और लिपिड से बना होता है, लिपिड प्रोटीन है ना, लिपिड प्रोटीन से बना होता है कोशिका भित्ति, ठीक है। ये सी नंबर ये आपका क्या है? तो सी नंबर आपका देखा जाए तो ये आपका इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ठीक है ना। ये वाला पोर्शन जो आपको दिख रहा है ये आपका इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है।
इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। डी नंबर में देखा जाए तो सेंट्रो सेंट्रोइड्स है। ई नंबर में ये आपका गोल्जी काय है। यहाँ पर ए बी अगर देखा जाए तो ए बी ये ये आपका साइटोप्लाज्म है, ठीक है, जीव द्रव जिसको बोला जाता है। एडी देखा जाए तो आपका केंद्रक हुआ, ठीक है। बात बाकी आप लोग कमेंट बॉक्स में कीजिएगा। जैसे कि बीसी यहाँ पर जो है ये आपका राइबोसोम, छोटे छोटे जो बिंदु आप लोग को दिख रहा है ये आपका राइबोसोम है, ठीक है। बीडी देखा जाए तो बीडी आपका लाइसोसोम है, जिसको आत्मघाती की थैली भी कहा जाता है। तो इतना सारा सेल के अंदर का ऑर्गेनेल्स का नाम है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका गोल्जी काय का प्रमुख कार्य क्या है। देखिए ये आपका गोल्जी काय है, तो गोल्जी काय का अगर प्रमुख कार्य देखा जाए तो पाचक रस उत्पन्न करता है, या फिर स्रावी करता है, श्वसन करता है, या फिर ये सभी गोल्जी काय। तो ये एक्चुअल में स्रावी ऑर्गन्स है, है ना, तो ये स्रावी करती है गोल्जी काय का मेन वर्क। दूसरा है कि ये लाइसोसोम को भी उत्पन्न करता है। लाइसोसोम एक ऑर्गेनेल्स है सेल का, इनका उत्पादन गोल्जी काय के द्वारा ही होता है। फैट को स्टोर भी गोल्जी काय करता है और जितने भी वेस्ट प्रोडक्ट है उसको पैक करके कोशिका से बाहर करने का काम भी गोल्जी काय को होता है। ये आपका न्यूक्लियस है और जस्ट न्यूक्लियस के बाद जो आपका ये जो दिख रहा है ये आपका इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। इनका दो भाग होता है, एक रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एक स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। तो रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में जो बिंदु बिंदु जैसा दिख रहा है उसको राइबोसोम कहा जाता है, जो कि प्रोटीन को सिंथेसाइज करता है। और जो स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है ये आपका फैट का सिंथेसाइज करता है, ठीक है। चलिए, और ये आपका गोल्जी काय है जो कि लाइसोसोम का उत्पत्ति करता है, ठीक है, लाइसोसोम। चलिए, और उसके बाद कुछ कुछ वैक्यूल्स का भी निर्माण करता है, और वैक्यूल्स का काम क्या है, वेस्ट प्रोडक्ट को उसमें स्टोर रखना। अगला क्वेश्चन देखिए, किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका के अंतर पाया जाता है? पादप कोशिका और पशु कोशिका मतलब जंतु कोशिका में अंतर पाया जाता है किनके कारण? कोशिका भित्ति, कोशिका झिल्ली यानी कि कला, केंद्रक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए अगर कंप्लीटली देखा जाए तो जो जंतु कोशिका होता है, ए नंबर ये आपका जंतु कोशिका है और बी नंबर आपका पादप कोशिका है। जंतु कोशिका में सिंगल लेयर होता है जो कि लिपिड और प्रोटीन का बना होता है, जिसको कोशिका झिल्ली कहा जाता है। और जो पादप कोशिका होता है वो दोहरा लेयर होता है, नीचे वाला को कहा जाता है कोशिका झिल्ली और ऊपर वाला को कहा जाता है कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति पादप कोशिका जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है। ठीक है, देखिए कंप्लीटली समझिएगा, जंतु कोशिका में एक लेयर होता है जिसको कोशिका झिल्ली कहा जाता है और ये लिपिड और प्रोटीन का बना होता है। जो पादप कोशिका होता है वो दो लेयर का बना होता है। अंदर वाला जो लेयर होता है वो कोशिका झिल्ली होता है जो कि लिपिड और प्रोटीन का बना होता है, और बाहर का जो लेयर होता है जिसको कोशिका झिल्ली बोला जाता है जो कि सेलुलोज का बना होता है। ठीक है, सेलुलोज का बना होता है। तो यही सेलुलोज का बना हुआ कोशिका झिल्ली के कारण ही पादप कोशिका जंतु कोशिका में अंतर पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? कोशिका भित्ति। क्लियर है? बहुत बच्चों को प्रॉब्लम आता है कि कोशिका झिल्ली किस में होता है और कोशिका भित्ति किस में होता है। तो देखिए भित्ति वर्ड पत्ती से थोड़ा सा मिलती जुलती है, पत्ती पत्ती भित्ति है ना। तो पत्ती किस में है? पादप में है। तो पत्ती से याद रखिएगा भित्ति, पत्ती पादप में है तो कोशिका भित्ति भी पादप कोशिका है। और बाद बाकी जो कोशिका झिल्ली जो है वो आपका जंतु कोशिका का। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा अंगक प्रायः जंतु कोशिका में उपस्थित नहीं होता है? तो जंतु कोशिका में कौन सा अंगक नहीं होता है? गोल्जी काय, माइटोकॉन्ड्रिया, लवक या फिर माइटोकॉन्ड्रिया और लवक। देखिए माइटोकॉन्ड्रिया तो दोनों में पाया जाता है क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया जो है एक एनर्जी का घर है, power house of the cell कहा जाता है, कोशिका का ऊर्जा घर, जिसमें एटीपी के फॉर्म में एनर्जी स्टोर होता है। एटीपी, एटीपी का फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। गोल्जी काय जो कि फैट का सिंथेसाइज करता है और लाइसोसोम को बनाता है, वैक्यूल्स को बनाता है। देखिए लवक जो कि पादप कोशिका में पाया जाता है बट जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है। क्लियर है? अगर प्लास्टिड के बारे में देख लेते हैं, लवक के बारे में देख लेते हैं तो इनका तीन प्रकार होता है। कौन कौन सा? क्रोमोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट। बात बाकी भी है तो इन सबको आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। और जो स्पेशल होता है तीन, वो है क्रोमोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट। और यही क्लोरोप्लास्ट के कारण ही पेड़ पौधों में फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस हो पाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी कि लवक, जो कि जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट वन कि निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग डीएनए रखता है? मतलब कि कोशिका में तो डीएनए पाया जाता है केंद्रक में, बट कुछ ऐसा ऑर्गेन है उसके अंदर में भी डीएनए पाया जाता है, और वो आपका क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया जिसको जस्ट अभी बोले थे, यहाँ पे एटीपी के फॉर्म में एनर्जी स्टोर होता है। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा एटीपी का फुल फॉर्म। देखिए पहला यहाँ पे एटीपी का सिंथेसाइज होता है। माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है दोहरी लेयर का बना होता है। नेक्स्ट, माइटोकॉन्ड्रिया का अंदर में डीएनए पाया जाता है। क्लियर है। माइटोकॉन्ड्रिया का अंदर जो आपको ये स्काई कलर का जो आपका लिक्विड दिख रहा है इसको कहा जाता है मैट्रिक्स। इस चीज़ को याद रखिएगा। इसमें आपका राइबोसोम भी पाया जाता है, इस चीज़ को याद रखिएगा। क्लियर है। राइबोसोम माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी पाया जाता है। मैट्रिक्स एटीपी यहाँ पे सिंथेसाइज होता है जो कि एनर्जी का एक रूप है। यहाँ डीएनए भी पाया जाता है। और माइटोकॉन्ड्रिया ही एक ऐसा ऑर्गेनेल्स है जहाँ पे अवायवीय श्वसन होता है, इस चीज़ को याद रखिएगा। दोहरी झिल्ली का बना होता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन कि कोशिका व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? कोशिका व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ है? हैदराबाद में, मुंबई में, कोलकाता में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए, यानी कि हैदराबाद। कोशिका व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पर है? हैदराबाद में। कोशिका व आणविक जीव विज्ञान केंद्र हैदराबाद। अगला क्वेश्चन देखिए, जीव द्रव जिसको साइटोप्लाज्म कहा जाता है शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? जीव द्रव शब्द का प्रयोग सबसे पहले किन्होंने किया था? रदरफोर्ड ने, हक्सले ने, पुरकिंजे ने या फिर जॉन डाल्टन ने। देखिए जॉन डाल्टन अगर देखा जाए तो सबसे पहले इन्होंने पदार्थ को बांटा था। पदार्थ को इन्होंने बांटा था कि पदार्थ, इन्होंने कहा था कि पदार्थ को अगर हम तोड़ेंगे तो सबसे छोटा रूप बनेगा एटम, और एटम एक ऐसा छोटा रूप है जिसको हम नहीं तोड़ सकते हैं। ये जॉन डाल्टन का एक थ्योरी था पदार्थ के बारे में और एटम के बारे में। फिर बाद बाकी वैज्ञानिक आए जिन्होंने एटम को भी तोड़ दिए थे, ठीक है ना। किसमें एटम को तोड़े थे? एक्चुअल में प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन। ये आपका केमिस्ट्री का पार्ट है, क्लियर है। यहाँ पे अगर क्वेश्चन देखा जाए कि साइटोप्लाज्म शब्द का प्रयोग सबसे पहले किन्होंने किया था, तो पुरकिंजे याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी पुरकिंजे।
क्लियर है? पुरकिंजे, जिन्होंने सबसे पहले जीव द्रव शब्द का प्रयोग किया था। देखिए इसके अंदर का पार्ट में जो जेली लाइक स्ट्रक्चर होता है, अंदर का पार्ट जेली लाइक एक लिक्विड पिगमेंट होता है, जो कि बाद बाकी जितने भी ऑर्गेनेल्स है, है ना, इंक्लूडिंग ये आपका न्यूक्लियस, सबको एक दूसरे से जोड़े रखता है। देखिए जिस प्रकार से आ, हमारे इस अर्थ में जो नेटवर्क है, ये नेटवर्क पूरे अर्थ के जितने भी व्यक्ति है इन सबको एक दूसरे से कनेक्ट करके रखता है। ठीक है, हम लोग हमेशा नेटवर्क के साथ कनेक्शन में रहते हैं ताकि आसपास के या फिर हमारे देश में कोई भी घटना होता है उस चीज़ को तुरंत हम लोग गेन कर लेते हैं। उसी प्रकार से सेल में जो आपको साइटोप्लाज्म होता है, जो जीव द्रव होता है, ये जीव द्रव क्या करता है, बाद बाकी जितनी भी ऑर्गेनेल्स है एक दूसरे को कनेक्ट करके रखता है। तो पुरकिंजेस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां किसके द्वारा नियंत्रित होती है? क्रियात्मक गतिविधियां किसके द्वारा नियंत्रित होती है, कमेंट कीजिएगा। पहला केंद्रक द्वारा, केंद्रिका द्वारा, नेक्स्ट है केंद्रक द्वारा, जीव द्रव द्वारा, या फिर इनमें से कोई नहीं। केंद्रिका, केंद्रक, जीव द्रव या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा केंद्रक द्वारा। केंद्रिका किनको कहेंगे? तो केंद्रक के अंदर में जो न्यूक्लियोलस पाया जाता है इसको केंद्रिका कहा जाता है। और केंद्रक का जो ऊपर का आवरण होता है उनको कहा जाता है केंद्रक झिल्ली। क्लियर है? जीव द्रव साइटोप्लाज्म जो कि केंद्रक के बाहर पाया जाता है कोशिका में, जेली लाइक स्ट्रक्चर। केंद्रक के अंदर में क्या पाया जाता है? तो सबसे पहले जो न्यूक्लियस होता है उसके अंदर में पाया जाता है क्रोमोसोम। क्रोमोसोम के अंदर में पाया जाता है सेंट्रोल्स, उसके अंदर में पाया जाता है डीएनए, डीएनए के अंदर में पाया जाता है आरएनए। ठीक है ना, आरएनए के अंदर में क्या पाया जाता है? आरआरएनए, और उसके बाद टीआरएनए, सॉरी एमआरएनए, ठीक है, मैसेंजर आरएनए, और फिर लास्ट में टीआरएनए। इस चीज़ को याद रखिएगा, इतना सारा है आपका। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीव द्रव जीवन का भौतिक आधार है, यह किसका कथन है? जीव द्रव जीवन का भौतिक आधार है, यह किसका कथन है? हक्सले के द्वारा, लेमार्क के द्वारा, हेनरी के द्वारा, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हक्सले, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। सेकंड लास्ट क्वेश्चन देखिए कि फूलों और बीजों को विभिन्न प्रकार के आकर्षक रंग प्रदान करता है, तो किनके द्वारा फूल या फिर बीज जो होता है वो कलरफुल होता है, अलग अलग कलर का होता है, आकर्षक कलर प्रदान करता है किनके द्वारा? तो ल्यूकोप्लास्ट के कारण, टोनोप्लास्ट के कारण, क्रोमोप्लास्ट के कारण, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा क्रोमोप्लास्ट। क्रोमोप्लास्ट देखिए सबसे पहला है क्लोरोप्लास्ट।
क्लोरोप्लास्ट के कारण ही पेड़ पौधा ग्रीन कलर का होता है। पेड़ पौधे के जो पत्ती होता है, बाद बाकी जो पेड़ पौधा ग्रीन कलर का होता है क्लोरोप्लास्ट के कारण। और जो क्रोमोप्लास्ट होता है उनके कारण फूल और बीज इनका अलग अलग कलर होता है। और एक होता है ल्यूकोप्लास्ट जो इन दोनों को हेल्प करता है कलर कॉम्बिनेशन करवाने में। लास्ट क्वेश्चन देखिए आज का कि पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है किनके द्वारा? क्लोरोप्लास्ट, टोनोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट के अंदर में क्या पाया जाता है? क्लोरोफिल। और क्लोरोफिल के कारण ही पेड़ पौधा फोटोसिंथेसिस प्रोसेस कर पाता है, जिनके द्वारा जिनके द्वारा वो अपना भोजन स्टार्च के रूप में कर पाता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.